Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, इस वीडियो में आपके साथ कंप्लीट बात करने आया हूं आज baby doge coin और Shiba Inu के बारे में। इन दोनों से रिलेटेड क्या नए अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं और फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से कितना बुल रन एक्सपेक्ट किया जा रहा है दोनों के दोनों meme crypto currency culture project से, इसके बारे में पूरी बात करेंगे। दोस्तों, आप लोगों ने काफी दिन से dogecoin को ट्रेंड में देखा होगा। dogecoin का ट्रेंड जाने का सबसे बड़ा रीजन है आज की डेट में crypto करेंसी मार्केट के अंदर उन टोकन पर, उन वैल्यूएबल टोकन्स पर सबसे ज्यादा फोकस किया जा रहा है जो या तो पीओडब्ल्यू है या शाह दो सौ छप्पन माइनर वाले हैं, या फिर उनका कहीं ना कहीं पर स्टेकिंग में बहुत बड़ा हैंड है, या फिर कहीं ना कहीं पर उनके पास होल्डर की बहुत बड़ी सपोर्ट है, कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है। इन टाइप के प्रोजेक्ट पर बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है। हालांकि इन प्रोजेक्ट कम्युनिटीज के अंदर और काफी बड़े नाम अब एड ऑन हो चुके हैं जो आपको लगातार crypto marg पर सुनने को मिलते रहते हैं। लेकिन आज हम लोग इस वीडियो में मीम crypto करेंसी कल्चर के ऐसे दो प्रोजेक्ट के बारे में बात करने आए हैं जिनके अंदर होल्डर्स की सपोर्ट बहुत ज्यादा है, जिनका प्राइस ऑलरेडी अगर मैं कंपेयर करूं तो बहुत कम है। कहीं ना कहीं पर अगर कोई नया इन्वेस्टर जब crypto मार्केट में एंट्री करता है तो उसके पास पहली जो दो चॉइस होती हैं वो baby doge coin और Shiba Inu होती है, specially for small amount investor जो हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार रुपए लगाने में इंटरेस्टेड होते हैं, वो baby doge coin और Shiba Inu coin को सबसे ज्यादा बाय करते हैं क्योंकि इन्हीं दोनों प्रोजेक्ट की सबसे ज्यादा मोस्ट हाईलाइटिंग crypto मार्केट में चलती रहती है। लेकिन अगर आप लोग लास्ट 24 our के अंदर baby doge coin का प्राइस को कंपेयर करें, लास्ट 24 our में 2.66% डाउन, ग्लोबल रैंक 235, ट्रेडिंग वॉल्यूम 1.17%। यहीं पर अगर मैं Shiba Inu को देखूं तो Shiba Inu अप्रोक्स 1% जो है वो बुलिश सिग्नल के साथ है और आईएनआर में डॉट के बाद ट्रिपल जीरो के साथ 97 की सीरीज में है। ट्रेडिंग वॉल्यूम लगातार डाउन जा रही है, 23% जो है लगातार ट्रेडिंग वॉल्यूम Shiba Inu की डाउन है। यहीं पर अगर मैं कॉइन मार्केट कैप पर Shiba Inu का रैंक चेक करता हूं तो वो निकलता है 14। अब जानते हैं इन दोनों से रिलेटेड कौन से नए अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं। सबसे पहले हम लोग baby doge coin के बारे में बात करेंगे। baby doge coin आप लोग ऑलरेडी जानते हो, काफी टाइम से baby doge coin ने अपने इकोसिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए baby doge का स्वैप ऑप्शन लॉन्च कर दिया है। और अब baby doge coin का जो नया टारगेट है वो ये है baby doge स्वैप के अंदर नए से नए प्रोजेक्ट को लिस्ट करवाना, क्योंकि जब आप अपने इकोसिस्टम में स्वैप फंक्शन लेकर आते हो तो स्वैप फंक्शन लाने के बाद आपका मेन टारगेट होता है कि उस स्वैपिंग पर नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स जो है वो लिस्ट हो, लॉन्च हो और पब्लिक उनको स्वैप करे, क्योंकि जितना ज्यादा स्वैपिंग होगी उतना ही उस प्रोजेक्ट के इकोसिस्टम की वैल्यू बनती है। प्रोजेक्ट टोकन का है तो कहीं ना कहीं पर टोकन की लिक्विडिटी जनरेट होती है और उसी लिक्विडिटी से एक्सचेंजेस में जो कॉन्फिडेंस है ट्रेडिंग का वो हाई बनता है और crypto टोकन की वैल्यू बढ़ती है। ऐसे ही प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप इस crypto करेंसी मार्केट के अंदर फॉलो अप किए जाते हैं। तो baby doge coin का इस टाइम पर सबसे बड़ा टारगेट है कहीं ना कहीं पर अपने स्वैप ऑप्शन को बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग बना लेना।
जिसके लिए baby doge coin already बहुत एफर्ट्स कर रहा है। और एक नया प्रोजेक्ट बिट बर्न जो है उनकी तरफ से भी अनाउंसमेंट आ चुकी है कि वो भी पार्टनरशिप कर चुके हैं baby doge coin के साथ, यानी कि baby doge स्वैप ऑप्शन में अब आपको बिट बर्न ऑफिशियल भी मिलने वाला है। दूसरा, baby doge coin का सबसे बड़ा बैकबोन है वो है उसका NFT. Baby doge coin already NFT का थ्री डी वर्जन लेकर आ चुका है। फर्स्ट टाइम किसी मीम crypto करेंसी कल्चर में आप बोलिए या अभी तक crypto करेंसी मार्केट में कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जो अपने एनएफटी को थ्री डी वर्जन में लेकर आया। तो baby doge coin एक तो पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जो एनएफटी को थ्री डी वर्जन में लेकर आया। और baby doge coin की ऑलरेडी जो टू डी बेस एनएफटीज थी उनकी वैल्यू बहुत थी, तो baby doge coin को लगा कि ऑलरेडी लोगों ने टू डी को बाय करके रखा है, तो कहीं ना कहीं पर उसने स्टेकिंग का ऑप्शन शुरू किया एनएफटी को लेकर। मतलब आप अपनी टू डी एनएफटी को स्टेक कर सकते हो और थ्री डी एनएफटी का वर्जन जो है उसको बाय कर सकते हो या फिर उसके लिए बेनिफिट कमा सकते हो। अब आप समझेंगे कि इससे प्राइस पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। दोस्तों, आपको प्रेजेंट इसके प्राइस पर कोई भी इंपैक्ट होता नहीं दिखेगा इस अपडेट से, लेकिन फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से जैसे हम लोग crypto करेंसी मार्केट की रेगुलेशन की बातें करते हैं, crypto करेंसी की एक्सेप्टेंस की बातें करते हैं, तो कहीं ना कहीं पर एनएफटी और मेटावर्स एक बहुत बड़ा फ्यूचर एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और एनएफटी में अगर थ्री डी वर्जन लॉन्च किया कर चुका है baby doge coin, तो उसको कहीं ना कहीं पर उस टाइम पर बहुत बड़ा बेनिफिट मिल जाएगा। हालांकि ये चीज आपको दो ढाई साल बाद जाकर दिखेगी, बट फिलहाल के लिए baby doge coin के लिए सबसे बड़ी न्यूज ये है कि baby doge coin अपने स्वैप ऑप्शन को बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनाने के लिए लगातार एफर्ट्स कर रहा है। That's why baby doge coin हमें कहीं ना कहीं पर एक पोटेंशियल बेस्ड सिस्टम का प्रोजेक्ट भी लगता है। इसके अलावा अगर मैं Shiba Inu की तरफ से बात करूं तो Shiba Inu ने अपना फोकस पूरा का पूरा कर दिया है मेटावर्स में। आपको एक अपडेट और भी देना चाहता हूं जो पर्सनली प्रिडिक्ट कर पा रहा हूं। आपने देखा होगा कि Shiba Inu जो है इस टाइम पर सबसे ज्यादा फोकस मेटावर्स पे कर रहा है और अपनी शिबेरियम ब्लॉकचेन पे कर रहा है। ये दो ऐसी चीजें हैं, शिब कम्युनिटी, शिब बर्न और शिबा शिबेरियम। ओके, अब शिब कम्युनिटी और शिब बर्न, इन दोनों में से कई कई बार आप लोगों को ट्विटर पर ये हैशटैग जो है वो ट्रेंड होते दिखते हैं, या फिर शिब मेटावर्स ये ट्रेंड होता दिखता है, शिबेरियम ट्रेंड होता दिखता है। The reason is क्योंकि Shiba Inu आप भी जानते हैं मीम crypto करेंसी कल्चर का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, इकोसिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, लीश और बोन ऑलरेडी बहुत ज्यादा हाइप बना चुके हैं। इवन बोन ने बहुत ज्यादा अपने प्रॉफिट भी रिटर्न किया है बाकी इन्वेस्टर को जिन्होंने बोन के अंदर इन्वेस्ट किया था। तो Shiba Inu का इकोसिस्टम ऑलरेडी बहुत स्ट्रॉन्ग है और Shiba Inu का पूरा फोकस जो है वो फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से है मेटावर्स का। इसीलिए Shiba Inu अपने मेटावर्स के अंदर अच्छे अच्छे थ्री डी प्रोजेक्ट डेवलपर्स को, डिजाइनर्स को ऐड करता जा रहा है। और इससे क्या हो रहा है कि अगर वर्ल्ड के रिनॉल्ड आर्टिस्ट जो हैं, जो ऑलरेडी थ्री डी के अच्छे आर्टिस्ट हैं, ब्लॉकचेन के अच्छे डेवलपर्स हैं, थ्री डी के अंदर कहीं ना कहीं पर नए से नए फीचर्स ऐड ऑन कर सकते हैं, Shiba Inu उनको अपने इकोसिस्टम में इसलिए जोड़ रहा है, एक तो नाम से परफॉर्मेंस मिलेगी, नाम से प्रमोशन ज्यादा होती है। दूसरा, Shiba Inu का इकोसिस्टम में जब यह दिखता है कि अच्छे अच्छे पर्सनैलिटीज, थ्री डी के आर्टिस्ट स्पेशली या game developers finally Shiba Inu के इकोसिस्टम का पार्ट है, तो उससे Shiba Inu already strong होता दिखता है। इसके अलावा शिब का जो मेटावर्स है वो कहीं ना कहीं पर इस अपग्रेड से कहीं ना कहीं लग रहा है कि प्राइस में अक्टूबर के महीने में काफी बड़ा बुल रन एक्सपेक्ट भी किया जा रहा है, क्योंकि शिबा के लिए मेटावर्स एक बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है और अगर मैं वर्ल्ड वाइड भी बात करूं तो मेटावर्स सच में फ्यूचर माना जा रहा है, थ्री डी वर्चुअल वर्ल्ड, जिसके अंदर ऑलरेडी आपको काफी बड़े बड़े project with the highest coin market cap पर अगर आप बात करो, Decentraland, the Sandbox, Gala Games, Enjin coin, ऐसे बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो है वो मेटावर्स में आपको ऑलरेडी दिखते हैं। तो Shiba Inu की भी यही प्लानिंग है और Shiba Inu के पास फंडिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑलरेडी इकोसिस्टम स्ट्रॉन्ग है, वर्ल्ड का रिनॉल्ड प्रोजेक्ट है, तो फंडिंग का कोई इशू नहीं है। Shiba Inu जब चाहेगा शिबेरियम ब्लॉकचेन लॉन्च करके कहीं ना कहीं पर अपने गेमिंग डेवलपमेंट में फोकस करेगा और गेमिंग डेवलपमेंट में एनएफटी को ट्रेड करवाकर मेटावर्स में काफी अच्छा अपना रोल प्ले कर सकता है। इसीलिए Shiba Inu के इकोसिस्टम को हम लोग मजबूत भी मानते हैं और लीश और बोन इसका सबसे बड़ा मेजर रोल भी परफॉर्मर बन जाता है। लेकिन कहीं ना कहीं पर आपने देखा होगा कि Shiba Inu पे लास्ट टाइम जब बहुत ज्यादा डाउन आया तो बहुत सारे होल्डर्स ने Shiba Inu को सेल आउट कर दिया था। लेकिन अब Shiba Inu community की तरफ से एक और नया अपडेट निकल कर आता है कि लास्ट थ्री मंथ के अंदर, ये बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है चौदह सितंबर का, लास्ट थ्री मंथ के अंदर Shiba Inu के इकोसिस्टम में और नए फोर्टी थाउजेंड न्यू होल्डर्स ऐड हुए हैं और इस टाइम पर एक बार फिर से वन पॉइंट टू मिलियन का जो रेस है वो Shiba Inu क्रॉस कर चुका है। आज बारह लाख इक्कीस हजार से ज्यादा Shiba Inu के ओवरऑल वर्ल्ड वाइड में बात करूं तो ओवरऑल होल्डर्स हो चुके हैं। इसके अलावा Shiba Inu का जो ट्विटर प्रोफाइल है, अब यहां पर आप लोगों ने काफी टाइम से शिबा एटर्निटी, जो शिबा की फ्यूचर गेम होगी जिसपे प्रेजेंटली बहुत बड़ा रोल प्ले किया जा रहा है, उसको ट्रेंड होता देखा होगा। शिबेरियम जो Shiba Inu का सबसे बड़ा लेयर टू सॉल्यूशन है, उसको आप लोगों ने ट्रेंड होता देखा होगा। शिब मेटावर्स ट्रेंड हमेशा होता है, शिब वर्स हमेशा ट्रेंड होता है। द रीजन इज क्योंकि Shiba Inu पूरा पूरा वर्ल्ड मान चुका है कि one of the most strongest project है, one of the most strongest community है। अब Shiba Inu को कहीं ना कहीं पर अपने प्राइस को पुल अप कराने के लिए, पंप कराने के लिए नए से नए जिन आर्टिस्ट को अपने साथ एड ऑन करना है, Shiba Inu का फोकस वहां पर बन चुका है। मेटावर्स के अंदर Shiba Inu ने काफी बड़ी अपनी एक जगह भी बना ली है और मेटावर्स के अंदर थ्री डी का रोल बहुत बड़ा होने वाला है। इवन ऐसे ही baby doge coin भी प्लानिंग कर रहा है डिसेंट्रलैंड के साथ एनएफटी का थ्री डी स्टेक वर्जन लाने का, क्योंकि baby doge coin को पता है कि अगर वो रोड मैप पर नहीं चलेगा Shiba Inu और dogecoin के तो उसको मोस्ट पॉपुलर हाइट नहीं बनेगी। इसलिए baby doge coin भी लगातार Shiba Inu और dogecoin के रोड मैप को फॉलो करता है। That's why we are always saying there are top three meme cryptocurrency culture project in crypto market, Dogecoin, Shiba Inu as well as Baby Dogecoin. But please keep it in mind, if you want to buy any kind of crypto token or you want to start any kind of crypto mining or minting based project, please do your own research before starting, or you can say before buying any kind of crypto token. This is the overall latest update for today. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.